दोस्तों, इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप कैसे Airtel ऐप की मदद से recharge कर सकते हैं। इसके साथ मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि कैसे आप recharge के साथ साथ cashback भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले Airtel ऐप को ओपन कर लेना है।
यहाँ पर Airtel ऐप की मदद से recharge करने के लिए सबसे पहले हमें Airtel ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप Airtel ऐप का होम स्क्रीन देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं recharge, pay bill, my coupons, इस वाले ऑप्शन को हमें स्क्रॉल करना है। को हमें दाईं तरफ स्क्रॉल करना है और आप यहाँ पर देखेंगे व्यू ऑफर्स, हमें व्यू ऑफर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम पहले ऑफ़र चेक कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें चालीस रुपये का cashback का ऑफ़र मिल रहा है। हम इस पर क्लिक करके इसकी डिटेल्स देख लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं चालीस रुपये का cashback आपको सात सौ उन्नीस रुपये या दो सौ निन्यानवे या आठ सौ उनचालीस रुपये के recharge पर मिल मिल सकता है। इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे यहाँ पर recharge नाउ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमें जिस भी नंबर पर recharge करना है उस नंबर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे या लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पर हम अमाउंट लिख सकते हैं या नीचे उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मुझे सात सौ उन्नीस रुपये का recharge करना है जो कि चौरासी दिन की वैलिडिटी के साथ मिलता है। पर डे यहाँ पर हमें डेढ़ जी बी डेटा भी मिलता है। यहाँ पर अपने नंबर पर recharge करने के लिए हम सात सौ उन्नीस वाला पैक को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं पेमेंट करने के लिए, लेकिन मैं यहाँ पर Airtel मनी का ही यूज़ करूँगा। Airtel मनी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ पर MPIN एंटर कर देना है। इसके बाद हमें ब्लू टिक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा recharge सक्सेसफुल हो गया है। इसके बाद हमें डन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर cashback चेक करने के लिए कि हमें cashback मिला है या नहीं मिला है, उसके लिए हमें इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें चालीस रुपये का cashback मिल गया है।
दोस्तों, यहाँ पर cashback चेक करने के लिए हमें बैंकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें वॉलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सात सौ उन्नीस रुपये का यहाँ पर हमने recharge किया था। उसके बाद का जो ट्रांजैक्शन है उसमें आप देख सकते हैं हमें चालीस रुपये का cashback रिसीव हो गया है। दोस्तों, कुछ इस प्रकार से आप भी अपना recharge करके cashback अर्न कर सकते हैं। दोस्तों, इस video से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल या क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों, video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.